Welcome back, I am Dharmendra sir from DSL institute doctor Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, एक्चुअली मैं अब आपके सिखाने के लिए जंग छेड़ दिया हूं। आप अंग्रेजी कैसे नहीं सीखोगे जब मैंने शपथ ले लिया सिखाने के लिए। अंग्रेजी का वो जड़ खंगाल दिया जिसमें बच्चों को समस्याएं होती है। बहुत सारे बच्चों को मैं पढ़ाता हूं दिल्ली, अब दिल्ली दूर नहीं है, बच्चों को पढ़ाता हूं दिल्ली में, तो वहां पे बच्चों को समस्या होती है कि सर do does कहां लगाएं। सर बहुत सारे बच्चों का कमेंट है do does का प्रयोग नहीं आता सर, कैसे बोले सेंटेंस को सर। तो देखते हैं do does से संबंधित चार रहस्य, उस चार रहस्य को जानते हैं कि आखिर do does का कितना यूज हो सकता है। देखते हैं आपके सामने मैं हेडिंग बना दे रहा हूं कि आखिर डू और डज का प्रयोग आप कहां करोगे। तो डू और डज के बारे में आप एक एक प्रयोग देखोगे, साथ में बोनस जो देता हूं do does और डीड को भी साथ साथ देख लेते हैं, एक ही फैमिली का है, एक ही जाति का है, करने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला यूज हम लोग पढ़ेंगे do does का चार यूज पढ़ेंगे कि आज देखते हैं do does कितने यूज हो सकते हैं। बच्चों को यह नहीं पता कि do does लगाया कहां जाए। सबसे पहले बात करूं तो आपके सामने बात करूं do does और डिड, इसका मैं सिखा रहा हूं आपको पहला यूज कि do does का यूज तुम कहां करोगे। सबसे पहले ध्यान दो, ये do word तुम्हारा प्लूरल है। अगर तुम्हारा सब्जेक्ट प्लूरल हो तो इसका यूज करना डू का, और डज तुम्हारा सिंगुलर है, और ड्यूड डिड जो तुम्हारा है ये सिंगुलर भी है और प्लूरल भी है, यानी कि जहां मन करे वहां यूज करो do does का सारे सब्जेक्ट के साथ। ठीक है, जैसे हमने कहा do does का प्रयोग सब्जेक्ट प्लूरल, तो जैसे आई के साथ, यू के साथ, दे के साथ, ये सब प्लूरल है, वहां पर डू का प्रयोग करना। जैसे आई हो, यू हो, दे हो, जो भी सब्जेक्ट आपका प्लूरल हो वहां पे डू का प्रयोग करना। अगर तुम्हारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो, जैसे ही हो, सी हो या किसी आदमी का नाम हो, तो वहां पे डज का प्रयोग करना। और जहां मन करे डीड लगाने का वहां लगा दो, आई के साथ, यू के साथ, ही के साथ, सी के साथ, लता के साथ, जहां मन करे सबके जगह डीड लगा दो, डरने की आवश्यकता नहीं है, बेधड़क बोलो। अब आपको एक एक कर सिखाता हूं कि do does का सेकंड यूज क्या है, तब जानने का प्रयास करते हैं हम लोग एक एक काम। अभी आपने सीखा, हर चीज का स्क्रीनशॉट ले लो, आप जानने का प्रयास करो। पहला देखो कि सब्जेक्ट के बाद डू लगाना, डज लगाना, डिड लगाना, लगा दिया कि सब्जेक्ट के बाद do does did जो मन किया लगा दिया। लगाने के बाद subject plus do does did लगा दिया। लगाने के बाद तुरंत बाद आप नाउन का प्रयोग कर सकते हो।
क्लियर? क्या प्रयोग कहा हमने? नाउन का प्रयोग कर सकते हो। अब यहाँ पे हमने कहा कि do does did के बाद नाउन का प्रयोग कर सकते हो। अब नाउन का प्रयोग कैसे कर सकते हैं वो हम जानने का प्रयोग करते हैं। जैसे हमने कहा कि मैं यह काम करता हूं, तो हमने कहा आई do this work, मैं यह काम करता हूं, वह यह काम किया या उसने यह किया, तो he did this, I do this, I do this, you, you do this. तो हमने पहले ही कहा था कि डू आपका प्लूरल है, अगर सब्जेक्ट प्लूरल हो तो डू का प्रयोग करना, और अगर सब्जेक्ट तुम्हारा सिंगुलर हो तो डज का प्रयोग करना, और सिंगुलर प्लूरल का कोई टेंशन ना हो तो डिड का प्रयोग करना। किसी के साथ भी डिड लगा सकते हो। जैसे सर आपको एग्जांपल दिखाता हूं, हमने कहा यहाँ पे ही, यहाँ पे कहा सी, यहाँ पे कहा दे, यहाँ पे कहा यू, आई, सबके साथ आप डिड लगा दो। He did this, he did this, she did this, they did this, you did this, I do, I did this, है ना। हिंदी क्या हुआ सर? मैंने यह किया था, तुमने यह किया था, उसने यह किया था, वह यह किया था, मैं यह किया था, वह यह किया था। आप बोलो I did this, you did this, he did this, Lata did this, Sita did this, they did this, you did this. जो मन करता हो आप हजार तरह से बोलो, और बेटा तेज बनने का प्रयास करो, नॉट स्लो, फास्ट मूवर। हमने यहां प्रयोग किया डू का, डज का। अब डज का प्रयोग कहां करना? जब तुम्हारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो। हमने कहा शी, हमने कहा लता, हमने कहा प्रिया, <coughs> सॉरी, हमने कहा ही, सबके साथ क्या लगाओगे? डज। वह करती थी, शी डज। क्या करती थी? काम करती थी, she does work, Lata does work, Priya does work, he does work, Ram does work, Shyam does work. आप बोलो ना अंग्रेजी कितना बोल सकते हो। यहां पे हमने क्या देखा? Do does का सेकंड यूज। आप देखते हैं do does का थर्ड यूज। आखिर do does का डिड का थर्ड यूज क्या कहता है, आप आराम जाने का प्रयास करें। तीसरा यूज हम देख रहे हैं do does did का। हमने यहां बात करा बेटा कि do does did का जो थर्ड यूज है, आप यहां जो प्रयोग करोगे कि जैसे सब्जेक्ट है, डू लगाया, डज लगाया, डिड लगाया, इसके साथ नथिंग का प्रयोग किया, नथिंग के बाद बट और बट के बाद V one plus other word का प्रयोग किया। तो do does nothing but, मतलब कुछ नहीं लेकिन है, कुछ नहीं लेकिन है। वह पढ़ता ही तो है, वह पढ़ता ही तो रहता है, मतलब पढ़ने के सिवा कोई काम नहीं करता। तुम खेलते ही तो रहते हो, तुम टीवी तो देखते रहते हो, वह सोता ही तो रहता है। तो जब कोई काम होता रहे, उस काम के अलावा और कोई काम ना हो, तो वहां पे डीड का प्रयोग करना, सेंटेंस आपका एब्सोल्युटली राइट होगा। जब से हमने कहा कि ही does nothing, he does nothing. और थोड़ा सा साफ पढ़ लोगे ना तो he did, he does nothing but play. वह क्या काम करता है? ही डज नथिंग, कुछ नहीं करता, बट प्ले, खेलता ही रहता है। तो ही रहता है का सेंस देगा, ही रहता है, तो he does nothing but play, वो खेलता ही रहता है। तुम रोते ही रहते हो, you do nothing but cry, वह रोती ही रहती थी यार, तो she did nothing but cry, रोती ही रहती थी, है ना। तो हमने क्या कहा? She did nothing, she did nothing but cry, she did nothing but cry, वह रोती ही रहती थी। तुम खेलते ही रहते थे, you do not, you did nothing but play, तुम खेलते ही रहते हो, हो की बात करें तो you do nothing but play, तुम खेलते ही रहते हो, you do nothing but play. वह खेलती रहती है, she does nothing but play, तुम खेलते ही रहते थे, you did nothing but play. तो आप जितना मन करो उतना प्रयोग कर सकते हो। ये था हम लोगों का तीसरा यूज। अब देखते हैं चौथा यूज जो टेंस में करते हैं, आई होप तुम्हें आता होगा। जैसे सब्जेक्ट प्लस, फोर्थ यूज देखो कि सब्जेक्ट प्लस do does या फिर आप डिड लगा दें, डिड के साथ नॉट लगा दें, वी वन प्लस वर्ड। तो इसका जो है पॉजिटिव स्ट्रक्चर पता होगा आप लोगों को, पता है ना क्या होता है। तो इसका पॉजिटिव होता है कि subject plus V one, V five, V two. जैसे वी वन का मतलब go, goes, went, eat, eats, it, है ना, eat, eats, ate, laugh, laughs, laughed. तो जो V one, V five, S A S को बोलते हैं, वी फाइव बोलते हैं, और we to second form को बोलते हैं, प्लस अदर वर्ड। तो इसी का ये नेगेटिव वर्जन है, इसी को नेगेटिव बोलते हैं। इसी को आप इंटेरोगेटिव बना सकते हैं, do does did. जब आपको टेंस पढ़ाऊंगा बता दूंगा इसको। तो do does did है ना, plus subject V one other word. जैसे हमने कहा कि वह रोती है, सी क्राइज, वह रोती नहीं है, शी डज नॉट क्राई। क्या वह रोती है, डज शी क्राई।
वह क्यों रोती है? तो why does she cry. मैं अंग्रेजी पढ़ता हूँ, I read English. मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ता हूँ, I do not read English. क्या मैं अंग्रेजी पढ़ता हूँ? Do I read English. तो जब मैं टेंस पढ़ाऊंगा तो इसके छह स्ट्रक्चर बताऊंगा, positive, negative, interrogative, interrogative negative और डब्ल्यू एच फैमिली। जैसे मैं पढ़ता हूँ, I read English. मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ता हूँ, I do not read English. क्या मैं अंग्रेजी पढ़ता हूँ? तो do I read English. क्या मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ता? Don't I read English. मैं अंग्रेजी क्यों पढ़ता हूँ? Why do I read English. मैं अंग्रेजी क्यों नहीं पढ़ता हूँ? Why don't I read English. Clear है ना? डिड का मतलब पास्ट हो गया, तुम अंग्रेजी पढ़ते थे, you read English. You did not read English. Do you, did you, did you read English, didn't you read English, why did you read English, why didn't you read English. तो आप जितना सेंटेंस चाहो, आई होप ये आपको आता होगा। नहीं आता है तो आप कमेंट करेंगे, मैं टेंस में हर एक चीज बता दूंगा। जितने वीडियो आप धर्मेंद्र सर के देखते हो उस सारे वीडियो पे आप कमेंट करो और जो चाहिए डिमांड करो। धर्मेंद्र सर हमेशा आपके लिए काम करते हैं और इस वीडियो को पूरे भारत में हर एक बच्चों को दिखाने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद और तहे दिल से शुक्रिया। और वीडियो को लाइक एंड शेयर करने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। उन सारे बच्चों से आप सब्सक्राइब करवाइए जिनको डीएसएल की आवश्यकता है। अब दिल्ली दूर नहीं है, अब दिल्ली में आकर के आई टू आई कॉन्टेक्ट करके आप पढ़ सकते हैं, या फिर आप घर बैठे भी अंग्रेजी बेहतर सीख सकते हैं Online Class लेकर के W W W D S L English dot com. Thank you very much. फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।